दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको biofloc के ऊपर एक पूरा कैलकुलेशन बताने वाला हूं कि biofloc में आपको कितना पैसा लगेगा और start to end आपको कितना प्रॉफिट होगा, और साथ ही साथ ये भी बताने वाला हूं कि एक या दो टैंक से आपको कितना लॉस होगा और कितने tanks के बाद आपको प्रॉफिट होना स्टार्ट होगा। ये वीडियो देखने के बाद आपके बहुत से डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप लोगों को ये समझ में आ जाएगा कि आपको कम से कम कितने टैंक से स्टार्ट करना चाहिए। इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि Monosex Tilapia में आपको कितना पैसा लगेगा, एक टैंक, दो टैंक, पाँच tank, दस tank, start to end आपको Monosex Tilapia के लिए कितना पैसा लगेगा और आपको उसमें कितना प्रॉफिट होगा। तो देखते रहिए। मेरा नाम है शुएब शेख और मैं आप सभी का FeedWale में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें जो खर्चे मैंने बताए हैं ये 90% एक्यूरेट है, 10% प्लस या माइनस होंगे, क्योंकि हम जब मार्केट में कोई भी चीज़ खरीदने जाते हैं ना तो वहाँ पर हर किसी मतलब अलग अलग क्वालिटी के अलग अलग प्रोडक्ट्स होते हैं जिनके रेट्स भी अलग अलग होते हैं। तो कुछ लोग सस्ते वाले प्रोडक्ट्स परचेस करते हैं, कुछ लोग मीडियम एवरेज साइज़ के प्रोडक्ट परचेस करते हैं, या फिर कुछ लोग महंगा वाला अच्छा समझ के महंगा वाला अच्छी क्वालिटी का भी परचेस करते हैं। तो इसलिए किसी कुछ लोगों को ऐसा लगेगा कि खर्चा थोड़ा कम बताया गया है और कुछ लोगों को ऐसा लगेगा कि खर्चा थोड़ा सा ज़्यादा बताया गया है। तो आप इसे प्लस टेन परसेंट प्लस या माइनस समझिए। पर मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप लोगों को एक एवरेज एक अंदाज़ा मिल जाए कि आपको start to end कितना पैसा लगेगा और कितना आपको प्रॉफिट होगा। अच्छा, इस वीडियो के लिए मैं कुछ लोगों को क्रेडिट देना चाहूँगा जिन लोगों ने मुझे हेल्प किया है ये इसके कैलकुलेशंस को चेक करने में और कैलकुलेशंस में कुछ इनपुट्स दिए हैं कुछ लोगों ने। जैसे कि हमारे ईरानी भाई है, होरेस नाम है उनका, आप लोगों ने कुछ वीडियो में वो मेरे साथ में देखा होगा उनको। तो वो biofloc एक्सपर्ट है, biofloc बहुत अच्छे से करते हैं वो। और इसके अलावा हमारे दूसरे एक अकबर भाई करके हैं जो सीमेंट tanks में करते हैं, तो उनसे भी मैंने काफ़ी सारे इनपुट्स लिया है। उन्होंने भी मुझे बहुत मतलब डिटेल इन्फॉर्मेशन बताई है जो इस वीडियो में इस वीडियो को बनाने के लिए हेल्पफुल थी। एक और शख्स है जिनका नाम प्रमोद है, वो एक यूट्यूबर है, सिमिलर वीडियो है उनका ऐसे ही एक टॉपिक पर, तो उस टॉपिक से भी मुझे काफ़ी हेल्प मिली ये वीडियो बनाने के लिए। और मैंने यूट्यूब पे भी एक पोल रखा था जिसमें से आप में से बहुत से लोगों ने उसमें आंसर किया है, तो इस वीडियो का क्रेडिट मैं आप सबको भी देना चाहूँगा जिन लोगों ने इस पोल में आंसर किया था। तो मैंने इसके लिए कुछ कैलकुलेशंस बनाए हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ ट्रेनिंग के बारे में। जो लोग biofloc स्टार्ट करना चाहते हैं वो अक्सर करके ट्रेनिंग लेते हैं। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि एक जगह ट्रेनिंग लेके सेटिस्फाई हो जाते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एक से दो जगह भी ट्रेनिंग लेते हैं, कभी-कभी तीसरी जगह पे भी चले जाते हैं ट्रेनिंग के लिए। तो मैंने यहाँ पर ट्रेनिंग के लिए दो आ, मतलब रेट्स पकड़ा हूँ। एक ट्रेनिंग मैंने पाँच हज़ार रुपये की और एक ट्रेनिंग मैंने तीन हज़ार रुपये की रखा हूँ। पर इस ट्रेनिंग के पैसों को मैंने कैलकुलेशन में ऐड नहीं किया हूँ क्योंकि कुछ लोग ट्रेनिंग लेते हैं और कुछ लोग ट्रेनिंग नहीं लेते। ये मैं सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए दिखा रहा हूँ।
इसके बाद मैं बात करता हूँ एक टैंक की। एक टैंक जो दस हज़ार लीटर का होगा, आप अगर उसे एक टैंक भी समझ सकते हो या फिर आप दस हज़ार लीटर भी समझ सकते हो, दोनों में हिसाब यही आएगा। अच्छा, मैं आप लोगों को एक और बात बता दूं कि यहाँ पर जो एक्सपेंसेस है ना, मैंने इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट में मैंने रखा है टैंक के सेटअप के एक्सपेंस को, जिसमें टैंक्स का सारा खर्चा होगा क्योंकि वो वन टाइम होगा, तो इसलिए मैंने उसका एक ग्रुप बना दिया है। और दूसरा एक मैंने सेकंड पार्ट रखा है जिसमें एक ग्रुप बनाया है मैंने, उसमें मैंने land, electricity, labour, probiotics, molasses वगैरह और बाकी जो एक्स्ट्रा ओवरहेड एक्सपेंसेस आते हैं वो रखा है मैंने। और दूसरा एक पार्ट मैंने बनाया है जिसमें मैं आपको हार्वेस्टिंग और उसमें कितना प्रॉफिट होगा, कितना फीड लगेगा, हम लोगों को सारे खर्चे निकालने के बाद कितना प्रॉफिट बचेगा हमको, उसके कैलकुलेशन मैंने आपको बताया है। और उसके बाद लास्ट में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको टोटल एक्सपेंस कितना आएगा। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ एक टैंक से या फिर दस हज़ार लीटर से, क्योंकि ज़्यादातर लोग अब तक के जो टैंक्स बनाए हैं वो ज़्यादा करके दस हज़ार लीटर का ही बनाए, तो मैं यहाँ पर दस हज़ार लीटर से स्टार्ट कर रहा हूँ। जो आप अगर आप एक टैंक बनाओगे ना दस हज़ार लीटर का, तो आपको टैंक के सेटअप का खर्चा आएगा थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़। अब आप सोचोगे कि थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ में ज़्यादा बता रहा हूँ, लेकिन क्योंकि कुछ लोग टेन थाउजेंड रुपीज़ बताते हैं, तो वो जो टेन थाउजेंड रुपीज़ बताते हैं ना, वो सिर्फ तारपोलिन और मैश वगैरह का बताते हैं। यहाँ पर मैंने थर्टी सेवन थाउजेंड में सब कुछ ऐड किया है। मैं आपको बताता हूँ क्या क्या ऐड किया है मैंने। मैंने यहाँ पर ऐड किया है तारपोलिन, मैश, एक एयर पंप जो हमारा फर्स्ट एयर पंप होगा, क्योंकि बहुत से लोग बारह घंटे एक पंप चलाते हैं और उसके बाद में बारह घंटा दूसरा पंप चलाते हैं। तो मैंने यहाँ पर बारह बारह घंटे के हिसाब से दो पंप रखा है, और कभी इन केस कोई एक पंप ख़राब हो गया तो इसलिए मैंने एक और एक्स्ट्रा पंप रखा है, थर्ड पंप। अगर आप चाहो तो वो थर्ड पंप को नहीं रख रखना चाहो तो आप उसमें से उसका खर्चा निकाल सकते हो, लेकिन मैं समझता हूँ कि थर्ड पंप रखना ज़रूरी है, क्योंकि हम लोगों की जो मछलियाँ हैं ना वो ज़्यादा करके तो ऑक्सीजन के ऊपर ही डिपेंड है। अगर पंप ख़राब हो गया तो समझो कि हमारा मतलब कल्चर में बहुत कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, इसलिए एक्स्ट्रा पंप मैंने यहाँ पर रखा है। इसके बाद इन्वर्टर और बैटरी भी बहुत ज़रूरी होती है। सिविल वर्क्स का भी इसमें मैंने ऐड कर लिया है। Pipes, fittings, air stones, diffusers, electrical connections और water testing kit. Water testing kit में मैंने pH meter, TDS meter, ammonia, nitrate, nitrite, salinity, DO वगैरह सारे, और कोन भी जो होती है फ्लॉक मेजर करने के लिए, वो सारे एक्सपेंस मैंने इसमें ऐड करने के बाद हमें जो टोटल खर्चा आएगा वो अप्रॉक्सीमेटली अप्रॉक्सीमेटली कह रहा हूँ मैं, देखिए मतलब थोड़ा सा कम भी हो सकता है, थोड़ा सा ज़्यादा भी हो सकता है। यहाँ पर आपको थर्टी सेवन के थाउजेंड थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास आपको एक्सपेंस आ सकता है। इसके बाद मैं बात करता हूँ सेकंड पार्ट की। सेकंड पार्ट में जहाँ पर मैं लैंड और इलेक्ट्रिसिटी मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है, क्योंकि पिछले एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किसी की खुद की ज़मीन होगी, किसी की भाड़े की होगी, तो किसी की कम भाड़े की होगी, किसी के ज़्यादा भाड़े की होगी, तो इसलिए यहाँ पर लैंड का जो रेंट एक्सपेंस है वो मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया है, वो आप अपने हिसाब से कर सकते हो। इसके बाद मैंने इलेक्ट्रिसिटी भी यहाँ पर ऐड नहीं किया है, क्योंकि कुछ लोगों के पास एग्रीकल्चर वाला मीटर होता है, कुछ लोगों के पास वन फेज़ होता है, कुछ लोगों के पास कमर्शियल होता है, किसी के पास थ्री फेज़ होता है। तो हर किसी के लिए अलग अलग मतलब लाइट का बिल आता है, इसलिए मैंने लाइट का बिल भी यहाँ पर ऐड नहीं किया है। तो इलेक्ट्रिसिटी का जो कॉस्ट होता है वो आप अपने हिसाब से लगा सकते हो। इसके बाद मैं बात करता हूँ लेबर कॉस्ट की। लेबर कॉस्ट मैंने यहाँ पर दस हज़ार रुपये रखा है खाने पीने के साथ, ठीक है। तो खाना एक लेबर कम से कम दस हज़ार के अंदर ही आएगा, दस हज़ार के मतलब नीचे तो कोई लेबर आएगा नहीं खाने पीने के साथ, क्योंकि आजकल लेबर बहुत महंगा हो गया है। तो अगर छः महीने का हमारा कल्चर होगा तो छः महीने के हिसाब से यहाँ पर साठ हज़ार रुपये हो जाएंगे। उसके बाद मैंने पंद्रह सौ रुपये रखा है। पंद्रह सौ रुपये में आपको प्रोबायोटिक्स आ जाएगा, मोलेसिस आ जाएगा, गुड़, चूना, नमक और कुछ दवाइयाँ की अगर ज़रूरत पड़ी जैसे पोटेशियम परमैंगनेट वगैरह सैनिटाइजेशन के लिए या फिर किसी और काम के लिए, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये में आपको आ जानी चाहिए। ओवरहेड एक्सपेंसेस भी कुछ होंगे आपको, लेकिन मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है क्योंकि वो केस टू केस बेसिस पर डिपेंड करता है। तो इन केस अगर कुछ हो तो उसके लिए थोड़ा सा पैसा आपको साइड में रखना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा जो सेकंड पार्ट का जो है ना रिकरिंग एक्सपेंसेस जो आपको हर मतलब कल्चर के लिए लगेंगे, वो हर कल्चर के लिए जो एक्सपेंस आएगा वो हो जाएगा sixty one thousand five hundred rupees. इसके बाद मैं बात करता हूँ थर्ड पार्ट की। थर्ड पार्ट में मैंने यहाँ पर हार्वेस्टिंग कैपेसिटी, यहाँ पर कुछ लंबे एक्सपेंसेस है, मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। यहाँ पर जो हमारी हार्वेस्टिंग कैपेसिटी होगी ना एक टैंक पे, वो हम 500 किलो पकड़ेंगे, क्योंकि अगर 500 किलो के ऊपर भी आप कर सकते हो, लेकिन अगर आप ज़्यादा करने जाओगे ना तो थोड़ा रिस्की हो जाता है। आप अगर नए हो ज़्यादा करके, तो सारे biofloc वाले आजकल नहीं है, तो इसलिए ज़्यादा स्टार्ट में हार्वेस्टिंग कैपेसिटी ज़्यादा नहीं रखना चाहिए। 500 किलो तक एक टैंक में ठीक है, दस हज़ार दस हज़ार लीटर के टैंक में। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम लोग यहाँ पर Monosex Tilapia का कल्चर करने वाले हैं। Monosex Tilapia एक पीस मैंने चार रुपये की रखा है, क्योंकि जैसे एक टैंक या दो टैंक या पाँच टैंक अगर आप लगाओगे तो आपको कम रेट नहीं होगा। वैसे तो Monosex Tilapia डेढ़ से दो रुपये ढाई रुपये में भी बहुत से लोगों को मिल जाती है, लेकिन जो लोग कम लेते हैं ना, जैसे कि यहाँ पर एक टैंक दो टैंक के कैलकुलेशंस में बता रहा हूँ, तो उन लोगों को महंगी मिलती है, पाँच रुपये छः रुपये में भी बहुत से लोग लेते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर चार रुपये पकड़ा है। ये थोड़ा सा ऊपर नीचे आपके लिए हो सकता है, ठीक है। दस हज़ार लीटर टैंक के लिए हम लोगों को यहाँ पर 500 किलो का हार्वेस्टिंग चाहिए, तो मैं यहाँ पर 1200 किलो, सॉरी 1200 किलो कह रहा हूँ, 1200 फिशेस डालूंगा मैं। 1200 फिशेस मैं इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि कुछ मॉर्टेलिटी भी होगी, तो ज़्यादा फिशेस डालने से क्या होगा, जैसे आपने समझो हज़ार फिश डाल दिए, हज़ार फिश डालने के बाद उसमें अगर आपको मॉर्टेलिटी हो गई ना, तो आपका जो लास्ट में हार्वेस्टिंग कैपेसिटी जो आपको चाहिए ना वो नहीं मिलेगा, वो और कम हो जाएगा, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ किलो हो जाएगा, तो उससे कोई मतलब नहीं है। इसलिए मैं मछलियाँ स्टार्ट में थोड़ा सा ज़्यादा डाल रहा हूँ, ठीक है। अगर इन केस आपको ऐसा लगे कि नहीं भाई मछलियाँ नहीं मरी तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मरी तो, तो आप क्या कर सकते हो, ऊपर की जो मछलियाँ हैं ना आप उसको बेच सकते हो, तो उसमें आपको थोड़ा सा पैसा आ जाएगा।
तो यहाँ पर जैसे मैं 1200 फ़िश डाल रहा हूँ और एक फ़िश मैंने पकड़ा है चार रुपये की, तो यहाँ पर चार हज़ार आठ सौ रुपये हो जाते हैं हमारी मछलियों के, ठीक है। उसके बाद में जैसे मैंने आपको बताया कि कुछ मछलियाँ मर जाएगी, तो मैंने यहाँ पर 15 से 18 परसेंट मॉर्टेलिटी पकड़ा है, जिसके हिसाब से जो ऊपर की 200 फ़िश हम लोगों ने एक्स्ट्रा डाले थे वो एक्स्ट्रा फ़िश समझो मर गई, तो हमारे पास बचेगी हज़ार फ़िश, जिसका टोटल हार्वेस्टिंग के वक्त वज़न होगा 500 किलो। अगर आपकी मछलियाँ नहीं मरी ना, जो 200 एक्स्ट्रा मैंने डाला था वो नहीं मरी तो बहुत अच्छी बात है, आप उसको रख भी सकते हो टैंक में। और अगर ऐसा लगेगा कि ज़्यादा लोड हो गया है तो आप उसको बेच दीजिए। पार्शियल हार्वेस्टिंग कहते हैं ना उसको, पार्शियल हार्वेस्टिंग आप कभी भी कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि फीड का जो एफ सी आर biofloc में जो लोग कहते हैं कि फीड का X P R F C R zero point eight आता है, तो ज़ीरो पॉइंट एट के हिसाब से जो हमारे पास पाँच सौ के जी जो फ़िश रेडी होगी ना, उसको हमें खिलाना पड़ेगा फोर हंड्रेड के जी फीड। इसके बाद मैं बात करता हूँ फीड के एवरेज कॉस्ट की। तो यहाँ पर मैंने एवरेज कॉस्ट फोर्टी रुपीज़ पकड़ा है। आप लोग सोचोगे कि पिछले वीडियो में मैंने एवरेज कॉस्ट थर्टी फाइव रुपीज़ बताया था, तो वो तालाब वालों के लिए था। यहाँ पर एक्चुअली होता क्या है कि तालाब वाले जो होते हैं ना वो ज़्यादा फीड लेते हैं, तो उनको जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होता है ना वो कम पड़ता है, क्योंकि वो लोग सीधा पूरा एक पिकअप भर के ले लेते हैं, या फिर पूरा एक साठ टन का गाड़ी लेते, इक्कीस टन का गाड़ी लेते, या फिर उन वो लोग पच्चीस टन का भी गाड़ी लेते हैं, तो वहाँ पर उनको ट्रांसपोर्टेशन सस्ता पड़ जाता है। लेकिन यहाँ पर biofloc वाले जो होते हैं ना वो अपनी पर्सनल कार लेके आते हैं, उसमें एक बैग या दो बैग लेके जाते हैं, या चार बैग पांच बैग भी कुछ लोग ले जाते हैं। तो यहाँ पर जो जैसे आप डीजल का खर्चा हो जाएगा पर्सनल कार के लिए तो पाँच सौ रुपये का तो डीजल चला जाएगा, उसके बाद में टोल वगैरह भी कभी कभी लग जाता है। तो फीड का एवरेज कॉस्ट मैंने यहाँ पर फोर्टी पकड़ा है। तो यहाँ पर जो फोर हंड्रेड के जीज़ का अगर हम फोर्टी रुपीज़ के हिसाब से हमारा जो फीडिंग एक्सपेंस होगा वो फीडिंग एक्सपेंस हो जाएगा सोलह हज़ार रुपये का, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं आपको टोटल एक्सपेंस बताऊँ कि हमारा फीड का और हमारा सीड का, मछलियों के बच्चे का और खाने का कितना खर्चा हुआ, तो वो यहाँ पर हमारा हो रहा है बीस हज़ार आठ सौ रुपये। अगर मैं आपको बात करूँ टोटल सेल्स की, तो मैंने एक पोल रखा था ना यूट्यूब पे, तो आप लोगों ने आप, आप लोगों में से बहुत से लोगों ने ये बताया कि जो tilapia Monosex tilapia का जो रेट होता है वो सौ रुपये होता है। कुछ लोगों ने कहा कि कम होता है, कुछ लोगों ने कहा कि ज़्यादा होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो ग्राफ ऊपर गया है वो सौ रुपये का गया है, इसलिए मैं यहाँ पर सौ रुपये पकड़ा हूँ। ये रेट आप लोगों ने ही मुझे बताया है। तो यहाँ पर Monosex tilapia का रेट मैंने सौ रुपये पकड़ रहा हूँ। पाँच सौ किलो जो हमारा माल रेडी हुआ था पाँच सौ किलो के हिसाब से अगर सौ रुपये का रेट होगा तो हमारे पास यहाँ पर पचास हज़ार रुपये की मछलियाँ हमारी बिकेगी और हमें पचास हज़ार रुपये कैश आएंगे। अगर मैं यहाँ पर प्रॉफिट की बात करूँ कि मछलियों में कितना प्रॉफिट हुआ है, तो यहाँ पर पचास हज़ार रुपये की मछली हमारी बिकी और हमारा जो एक्सपेंस हुआ था वो बीस हज़ार आठ सौ हुआ था। बीस हज़ार आठ सौ रुपये जो एक्सपेंस मैं आपको बता रहा हूँ, ये कौन सा बता रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ मछलियों के बच्चे का और खाने का, ठीक है। तो बीस हज़ार आठ सौ अगर मैं इसमें से माइनस करूँ तो मुझे प्रॉफिट होगा यहाँ पर twenty nine thousand two hundred rupees का।
अगर टोटल प्रॉफिट और लॉस की बात करूं तो जो twenty nine thousand two hundred rupees हम लोगों को फ़िश का जो प्रॉफिट हुआ था उसमें से अगर मैं एक्सपेंस माइनस करूँ, एक्सपेंस कौन सा वाला माइनस करूँ, जो लेबर सैलरी थी और जो सेकंड पार्ट था हमारा लेबर सैलरी का और प्रोबायोटिक्स वगैरह का जो खर्चा हो रहा था उसको अगर मैं इसमें से माइनस कर दूँ sixty one thousand five hundred का, तो एक टैंक में हमें लॉस हो जाएगा। लॉस कितना होगा, thirty two thousand three hundred rupees का हमें लॉस हो जाएगा यहाँ पर। अगर मैं बात करूँ कि आपको एक टैंक यानी कि दस हज़ार लीटर में अगर आपको फिश फार्मिंग करना है तो आपको कितने पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर आपको एक टैंक के लिए यानी कि दस हज़ार लीटर के लिए आपको एक लाख उन्नीस हज़ार तीन सौ रुपये की ज़रूरत पड़ेगी। पर ये एक लाख उन्नीस हज़ार तीन सौ आपको अपने पास नहीं रखना है, आपको थोड़ा एक्स्ट्रा आपके पास होने चाहिए क्योंकि थोड़ा खर्चा ऊपर कभी भी हो सकता है। तो इसके बाद अगर मैं बात करूँ दो टैंक की या फिर बीस हज़ार लीटर की, तो बीस हज़ार लीटर के लिए आपको कितना खर्चा आएगा, टैंक सेटअप के लिए आपको पचास हज़ार रुपये के आसपास खर्चा होगा। फिर से भी बता देता हूँ आपको ये पचास हज़ार रुपये में क्या क्या आएगा, तारपोलिन आएगा, मैश आएगा, एयर पंप आएगा। एयर पंप वगैरह जो है ना, ये जो पुराने एक टैंक के लिए हम लोग यूज़ कर रहे थे वही एयर पंप यहाँ पर भी दो टैंक के लिए भी यूज़ हो जाएंगे। इन्वर्टर भी वही होगा, सिविल वर्क्स में थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो जाएगा, पाइप फिटिंग में थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो जाएगा, एयर स्टोन्स थोड़े से एक्स्ट्रा लगेंगे क्योंकि दूसरे टैंक में भी आपको लगाना होगा। Electrical connections, water testing kit, water testing kit आपको पूरी की पूरी जो फर्स्ट टैंक में आपके पास थी ना वही आपको यहाँ पर काम आ जाएगी। सेकेंड पार्ट जहाँ पर मैंने आपको रिकरिंग रिकरिंग एक्सपेंसेस बताया है, वो रिकरिंग एक्सपेंस में जो पहले जो लेबर थे साठ हज़ार रुपये के छः महीने के लिए दस हज़ार रुपये के हिसाब से जो लेबर थे, एक ही लेबर था हमारे पास, तो उसका साठ हज़ार रुपया हो गया। और प्रोबायोटिक्स, नमक, मोलासिस वगैरह ज़्यादा नहीं बढ़ेगा क्योंकि पुराना जो था वो सेम टू सेम यहाँ पर भी चल जाएगा। अगर इन केस कुछ ज़रूरत पड़ी तो हम लोग यहाँ पर उसको दो हज़ार रुपये कर देते हैं, ठीक है। सिर्फ पाँच सौ रुपया मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा कर दिया है। तो रिकरिंग एक्सपेंसेस जो टोटल होंगे वो हो जाएगा सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज़ का। वहाँ पर कितना हो रहा था हम लोगों को, सिक्सटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। दूसरे टैंक में मतलब ज़्यादा खर्चा नहीं होगा, आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये का एक्स्ट्रा मैंने यहाँ पर रखा है। थर्ड पार्ट की अगर बात करूँ मैं तो थर्ड पार्ट में हार्वेस्टिंग की यहाँ पर हमारी जो कैपेसिटी होगी ना वो वन थाउजेंड के जी की होगी। और Monosex Tilapia जैसे मैंने आपको बताया चार रुपये किलो सॉरी चार रुपये पर पीस हम लोगों ने लिया है, तो वो twenty four thousand sorry twenty four hundred दो हज़ार चार सौ हम लोग यहाँ पर पीसेस डालेंगे, जिसमें से समझो चार सौ की मोर्टेलिटी हो गई, तो हमारे पास हार्वेस्टिंग कैपेसिटी जो बचेगी वो टू थाउजेंड फिशेस की बचेगी, जो कि फाइव हंड्रेड ग्राम्स के हिसाब से होगा वन थाउजेंड के जीज़। और जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया कि दो हज़ार चार सौ पीस हम लोग डालेंगे चार रुपये के हिसाब से, तो उसका टोटल कॉस्ट हो जाएगा नौ हज़ार छः सौ रुपये।
अगर मैं बात करूँ एफ सी आर की तो यहाँ पर भी ज़ीरो पॉइंट एट का एफ सी आर होगा। फीड कॉस्ट की अगर बात करूँ तो 800 किलो हमें खाना खिलाना होगा मछलियों को, जो हमारे पास जो 1000 के जी फ़िश होगी 0.8 एफ सी आर के हिसाब से हमको उसको खिलाना होगा 800 किलो। 800 किलो चालीस रुपये के हिसाब से हो जाएगा बत्तीस हज़ार रुपये। तो फीडिंग हमारी कितने की जाएगी दो टैंक्स के लिए, बत्तीस हज़ार रुपये की, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर टोटल एक्सपेंस पकड़ूँ फीड का और सीड का तो ये वो हो जाएगा नौ हज़ार छः सौ प्लस थर्टी टू थाउजेंड, उसका हो जाएगा forty one thousand six hundred. मतलब मछलियों के लिए और खाने के लिए सिर्फ forty one thousand six hundred rupees की हमें ज़रूरत पड़ेगी। अगर बात करूँ प्रॉफिट, मछलियों में कितना प्रॉफिट होगा, तो एक हज़ार किलो हमारी मछलियाँ रेडी होगी। एक हज़ार किलो मछलियाँ सौ रुपये के हिसाब से हो जाएगी एक लाख रुपए की। तो मछलियाँ बेचने पर हमारे यहाँ पर एक लाख रुपए हमें मिलेंगे। एक लाख रुपए में से हमारा मछलियों का खाने का और मछलियों का पैसा कितना हो गया था, forty one thousand six hundred. अगर मैं उसको माइनस कर दूँ, यानी कि फ़िश में हमें यहाँ पर fifty eight thousand four hundred rupees का प्रॉफिट होगा। लेकिन अगर जो एक्सपेंस हुए थे, लेबर के एक्सपेंस, प्रोबायोटिक्स वगैरह के एक्सपेंस, अगर मैं उसमें से माइनस कर दूँ तो यहाँ पर हमें लॉस हो जाएगा। दो टैंक्स में हमें लॉस होगा तीन हज़ार छः सौ रुपये का। ज़्यादा बड़ा लॉस नहीं है, लेकिन लॉस तो लॉस ही होता है। अगर मैं बात करूँ कि दो टैंक्स के लिए या फिर बीस हज़ार लीटर की फार्मिंग के लिए हमें कितने पैसे लगेंगे, तो यहाँ पर हमें टोटल लगेंगे one lakh fifty three thousand six hundred rupees. और जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इतना पैसा नहीं, आपको थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा भी रखना चाहिए, क्योंकि कभी भी कुछ भी खर्चे आ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ पाँच टैंक्स की या फिर फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स की, तो फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स के लिए हमें लगेंगे एक लाख ग्यारह हज़ार रुपये। और ये जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ ना, ये मैं आपको तारपोलिन टैंक्स का बता रहा हूँ। तारपोलिन टैंक्स अगर आप नहीं लगाते हो, अगर आप सीमेंट टैंक लगाते हो तो इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा खर्चा हो जाएगा, थोड़ा सा ज़्यादा होगा, उसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आपकी खुद की जगह है तो आपको सीमेंट टैंक लगाने में ज़्यादा बेनिफिट होता है। अगर आपकी भाड़े की जगह है तो आपको तारपोलिन टैंक्स लगाने में ज़्यादा बेनिफिट है। यहाँ पर जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ एक लाख ग्यारह हज़ार रुपये, ये भी सेम टू सेम वही होगा। इसमें पाँच टैंक्स है तो पाँच टैंक्स के हिसाब से यहाँ पर पंप चेंज होगा, ठीक है। जो एयर पंप हम लोग वहाँ पर यूज़ कर रहे थे वो छोटी कैपेसिटी का, कम कैपेसिटी का एयर पंप था। यहाँ पर जो हम एयर पंप या जो एरेशन यूज़ करेंगे वो थोड़ा ज़्यादा पावरफुल होगा, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों को पाँच टैंक लगाने और जो इन्वर्टर और बैटरी जो हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे ये भी उससे पहले वाले से थोड़ी ज़्यादा पावरफुल होगी, इसलिए उसका भी पैसा यहाँ पर थोड़ा बढ़ जाएगा। इसके बाद वाटर टेस्टिंग किट वगैरह तो सब सेम टू सेम रहेगी। अब मैं यहाँ पर आ जाता हूँ पार्ट टू पे, सेकेंड पार्ट पे।
जहाँ पर लेबर का एक्सपेंस सेम टू सेम रहेगा। प्रोबायोटिक्स, मोलासिस, गुड़ चूरा, नमक वगैरह जो हमारा खर्चा था उसको मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ा दिया है। वहाँ पर जो था वो दो हज़ार रुपये थे, मैंने यहाँ पर तीन हज़ार रुपये कर दिया, क्योंकि कभी जैसे ज़्यादा टैंक्स होते हैं ना तो हो सकता है कुछ प्रॉब्लम हो जाए, एक आध दो टैंक में भी कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो आपको पूरा के पूरा चेंज करना पड़े। तो यहाँ पर मैंने हज़ार रुपये बढ़ा दिया है। और टोटल एक्सपेंस जो हमारा यहाँ पर हो जाएगा, जो रिकरिंग एक्सपेंस है वो सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का हो जाएगा, ठीक है। और अगर मैं थर्ड पार्ट की बात करूँ तो यहाँ पर हार्वेस्टिंग में हम लोग दो हज़ार पाँच सौ किलो की हम लोगों को हार्वेस्टिंग करनी चाहिए। Monosex tilapia चार रुपये के हिसाब से हम लोग यहाँ पर छः हज़ार मछलियाँ डालेंगे। छः हज़ार मछलियों का हो जाएगा चौबीस हज़ार रुपये, ठीक है। जो मोर्टेलिटी मैंने जो आप लोगों को रखा है ना यहाँ पर, तो कम से कम समझो हज़ार मछलियों की मोर्टेलिटी हो गई। मोर्टेलिटी मैंने सेम पकड़ा है फिफ्टीन टू एटीन परसेंट, तो उस हिसाब से हज़ार मछलियाँ इस टैंक में हो सकता है कि मतलब इस कल्चर में उतना नुकसान हो जाए, तो यहाँ पर मैंने पहले ही उसको एक्स्ट्रा रखा था। और अगर हम बात करें हार्वेस्टिंग की तो हमें यहाँ पर मिलनी चाहिए दो हज़ार पाँच सौ किलो की हार्वेस्टिंग। सब कुछ सही रहा तो इतनी हार्वेस्टिंग हमें मिलनी चाहिए, ठीक है। एफ सी आर के हिसाब से zero point eight percent F C R के हिसाब से हम हमें मछलियों को दो हज़ार किलो खाना खिलाना पड़ेगा, फीड खिलाना पड़ेगा, ठीक है। अगर हम बात करें फीड कॉस्ट की तो चालीस रुपये के हिसाब से हम लोगों को यहाँ पर एटी थाउजेंड रुपीज़ का फीड कॉस्ट आ जाएगा। अगर मैं अगर मैं बात करूँ कि हम लोगों को फीड और सीड दोनों मिला के कितना खर्चा होगा तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड और एटी थाउजेंड मिला के हो गया एक लाख चार हज़ार रुपये, ठीक है। अगर हम बात करें टोटल सेल्स की तो जैसे कि हम लोगों को यहाँ पर दो हज़ार पाँच सौ किलो की हम लोगों की मछलियाँ रेडी होनी चाहिए थी और सौ रुपये का रेट हम लोगों ने यहाँ पर मार्केट प्राइस पकड़ा है, तो वो उस, उस हिसाब से होना चाहिए ढाई लाख रुपए की हमें हमारी सेल्स होनी चाहिए। ढाई लाख ढाई लाख रुपए की सेल्स की में से ढाई लाख रुपए की सेल्स में से अगर हम एक लाख चार हज़ार जो हमारा फीडिंग का और सीड का एक्सपेंस हुआ था उसको अगर हम माइनस कर दें तो माइनस करने पे हमें यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है फोर लाख सॉरी तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट हो रहा है one lakh forty six thousand. दोस्तों अगर हम बात करें कि पाँच टैंक्स यानी कि फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स से हमें कितना प्रॉफिट या कितना लॉस होगा, तो आप देख सकते हो कि मछलियों को बेच के जो हमें one lakh forty six thousand rupees मिले थे उसमें से अगर हम माइनस करें सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ जो हमारा एक्सपेंस हुआ था, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट होगा एटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का। तो आप देख सकते हो कि हमारा प्रॉफिट कहाँ से स्टार्ट हुआ, पाँच टैंक से स्टार्ट हो रहा है। उसके पहले जो था हमें हमें लॉस ही था, ठीक है। यहाँ से हमारा प्रॉफिट पाँच टैंक से स्टार्ट होगा। अब यहाँ पर भी मैं आप लोगों को एक और चीज़ बताता हूँ, जैसे कि मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बताया था कि आपके फार्म के एक्सपेंस भी निकलने चाहिए और आपके घर के एक्सपेंस भी निकलने चाहिए। तो आप देख लीजिए कि इसमें आपके घर के एक्सपेंस निकल सकते हैं या नहीं निकल सकते, क्योंकि हर किसी के एक्सपेंस अलग-अलग होते हैं।
अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कि पाँच tanks के लिए या फिर फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स में फ़िश फार्मिंग करने के लिए हमें कितने पैसे की ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ेगी two lakh seventy eight thousand rupees की। फिर से बता दूँ कि आप लोगों को इससे थोड़ा ज़्यादा ही होना चाहिए, क्योंकि कभी अगर मछलियाँ मर गई तो फिर से मछलियाँ डालने की ज़रूरत पड़ सकती है, कभी अगर कुछ प्रॉब्लम हो गया तो वो खर्चा उठाने की आपके पास हिम्मत और ताकत और कैपेसिटी होनी चाहिए। इसके बाद मैं बात करता हूँ दस tanks की या फिर एक लाख लीटर की। तो यहाँ पर एक लाख लीटर की फ़िश फार्मिंग के लिए आपको दो लाख उन्नीस हज़ार रुपये की ज़रूरत पड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ टैंक सेटअप के लिए, और उसका जो मतलब तार, तारपोलिन हो गया, मैश हो गया, एयर पंप। एयर पंप मैं यहाँ पर चेंज किया हूँ मैंने, जो एक या दो टैंक के लिए एयर पंप था वो अलग था, उसके बाद में जो पाँच टैंक के लिए एयर पंप था वो अलग था। यहाँ पर मैंने एयर पंप की कैपेसिटी फिर से बढ़ा दिया हूँ तो उसका अमाउंट थोड़ा सा बढ़ गया है। इसके अलावा मैंने एक एक्स्ट्रा एयर पंप भी रखा है इसके अंदर, क्योंकि जब हम इतना पैसा लगा रहे हैं तो एक एयर पंप एक्स्ट्रा होना हमारे पास बहुत ज़रूरी है। अगर आपको नहीं रखना है तो थोड़ा पैसा उसमें से आप माइनस कर सकते हो। इसके बाद इन्वर्टर का, इन्वर्टर की कैपेसिटी भी मैंने थोड़ा बढ़ा दिया है। Civil, civil works, pipe, air stone, diffuser, water testing kit वगैरह बाकी सब कुछ सेम रहेगा। थोड़ा सा पाइप और फिटिंग्स और एयर स्टोन में थोड़ा सा फ़र्क पड़ जाएगा, क्योंकि दस tanks के लिए आपको थोड़ा ज़्यादा लगाना पड़ेगा। ठीक है, इन शॉर्ट ये कि आपको एक लाख लीटर्स के लिए दो लाख उन्नीस हज़ार रुपये का खर्चा हो जाएगा। चलिए अब आते हैं सेकंड पार्ट पर। सेकंड पार्ट पे जहाँ पर रिकरिंग एक्सपेंसेस है, रिकरिंग एक्सपेंस यहाँ पर भी सब कुछ सेम है, क्योंकि लेबर कॉस्ट सबसे ज़्यादा होता है, वो हो गया हमारा साठ हज़ार रुपया, वो तो सेम टू सेम रहेगा एक टैंक के लिए या फिर पाँच टैंक के लिए या फिर दस टैंक के लिए भी सेम रहेगा। उसके बाद अगर मैं यहाँ पर बात करूँ प्रोबायोटिक्स, मोलासिस वगैरह की, तो यहाँ पर मैंने पाँच हज़ार रुपये पकड़ा है, क्योंकि दस टैंक है, कभी कुछ प्रॉब्लम हो गया तो आपको ज़्यादा की ज़रूरत पड़ सकती है, और हमेशा थोड़ा एक्स्ट्रा अपने पास स्टॉक में रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि अभी आप देख रहे हो ना, लॉकडाउन स्टार्ट है, कोई भी आपको प्रोबायोटिक नहीं बेच सकता, कोई भी आपको दवाइयाँ नहीं बेच सकता, कहीं पे आपको कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए हर वक्त हर चीज़ जो ज़रूरत की चीज़ होती है वो अपने पास स्टॉक में रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊँ कि टोटल रिकरिंग एक्सपेंस हमारा कितना होगा, वो हो जाएगा सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़। अगर मैं बात करूँ थर्ड पार्ट की, तो यहाँ पर हार्वेस्टिंग कैपेसिटी हम लोगों ने रखा है फाइव थाउजेंड के जी, यानी कि पाँच टन। Monosex tilapia चार रुपये के हिसाब से हम लोग यहाँ पर बारह हज़ार tilapia डालेंगे। बारह हज़ार tilapia डालने के लिए हमारा पैसा जो होगा वो होगा forty eight thousand rupees. Mortality यहाँ पे मैंने वही जो same to same fifteen to eighteen percent mortality मैंने रखा है। टोटल वेट अगर मैं हार्वेस्टिंग के वक्त अगर हम लोग 500 ग्राम का वेट रखते हैं तो हमारा जो टोटल हार्वेस्टिंग हो जाएगा वो हो जाएगा फाइव थाउजेंड के जी का। फाइव थाउजेंड किलो मछली, फाइव थाउजेंड के जी फ़िश को करने के लिए हमें जो ज़ीरो पॉइंट एट का एफ सी आर यहाँ पर मिलता है, ज़ीरो पॉइंट एट के एफ सी आर से हमें फोर थाउजेंड के जी फीड खिलाना पड़ेगा। फोर थाउजेंड के जी फीड का टोटल कॉस्ट हो जाएगा one lakh sixty thousand rupees. ठीक है, जो अगर हम बात करें फीड की और सीड की, यानी मछलियों के बच्चे की और मछलियों की, जो टोटल एक्सपेंस जो हमारा इन दो चीज़ों में आएगा वो हो जाएगा दो लाख आठ हज़ार रुपये।
इसके बाद मैं बात करता हूँ कि हमारी जो मछलियाँ बिकेगी उसमें हमें कितना पैसा मिलेगा। सौ रुपये के हिसाब से जब हम पाँच हज़ार किलो बेचेंगे तो पाँच हज़ार किलो का हमें पूरा पूरा पाँच लाख रुपए के आसपास हमें आना चाहिए। ठीक है, अगर हम बात करें मछलियों में कितना प्रॉफिट होता है तो जो पाँच लाख रुपए मछलियों का आया था उसमें से फीड का और सीड का एक्सपेंस माइनस कर देता हूँ, यानी कि पाँच लाख रुपए में से दो लाख आठ हज़ार रुपये माइनस, तो हमें यहाँ पर बचेंगे दो लाख नाइन्टी टू थाउजेंड रुपीज़। दो लाख नाइन्टी टू थाउजेंड में से अगर मैं जो टोटल हमारा एक्सपेंस हुआ था लेबर सैलरी, सैलरी वगैरह का, वो सिक्सटी फाइव थाउजेंड माइनस करने के बाद में हमें यहाँ पर प्रॉफिट हो जाएगा two lakh twenty seven thousand rupees. ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि दस टैंक में, दस टैंक में आपको सेटअप का खर्चा कितना आया था, दो लाख उन्नीस हज़ार रुपये। ठीक है, और यहाँ पर जो प्रॉफिट हुआ वो हुआ दो लाख सत्ताईस हज़ार रुपये। तो यहाँ पर एक छोटा सा ना एक ब्रेक इवन पॉइंट पे आप पहुँचते हो जहाँ पर आपका सेटअप का पैसा आपका रिकवर होने के चांस होते हैं। लेकिन अगर आप इसमें से दोनों में से एक ही यहाँ पर आप निकाल सकते हो, या तो आप इस प्रॉफिट में से सेटअप का खर्चा रिकवर कर लो, या तो आप इस प्रॉफिट में से अपने घर के एक्सपेंस चला लो। यहाँ पर एक परफेक्ट ब्रेक इवन पॉइंट तो नहीं आया, पर एक ऐसा पॉइंट पर आप पहुँचते हो जहाँ पे आपको सेटअप का खर्चा आपका रिकवर हो जाएगा। तो आप समझ सकते हो कि जितने ज़्यादा tanks आप लगाओगे उतना ज़्यादा आपको प्रॉफिट होगा। और इससे पहले वाला वीडियो आपने आप लोगों ने देखा होगा ना, जिसमें मैंने आपको बताया था कि एक्चुअल सक्सेस किसे कहते हैं। एक हार्वेस्टिंग को एक्चुअल सक्सेस नहीं कहते। इसमें मैंने जो तीन पार्ट जो अलग किया है ना, ये मैंने इसलिए अलग किया है क्योंकि फर्स्ट पार्ट में मैंने सिर्फ और सिर्फ टैंक का खर्चा रखा है, और जो इक्विपमेंट्स है ना हमारे, उन इक्विपमेंट्स का मैंने अलग से खर्चा रखा है क्योंकि वो इक्विपमेंट्स बार बार यूज़ होंगे। रिकरिंग एक्सपेंस को मैंने अलग कर दिया क्योंकि वो आपको हर बार करने पड़ेंगे, लेकिन जो फर्स्ट जो पार्ट मैंने रखा वो फर्स्ट पार्ट आपको बार बार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इनकेस कभी अगर कुछ प्रॉब्लम होता है, कुछ टूट गया, कुछ फूट गया, कुछ ख़राब हो गया, तो फिर आपको उसको रिपेयर करना पड़ेगा या फिर उसके बदले दूसरा कोई रिप्लेसमेंट लगाना पड़ेगा। ठीक है, अगर मैं बात करूँ कि दस tanks के लिए या फिर एक लाख लीटर टैंक के लिए आपको टोटल कितना पैसा आपके पास होना चाहिए, तो आपके पास होना चाहिए फोर लैक्स नाइन्टी टू थाउजेंड। ये इस हिसाब से फोर लाख नाइन्टी टू थाउजेंड होता है, लेकिन आपके पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि कभी अगर मछलियाँ मर गई या कुछ और प्रॉब्लम हो गया तो फिर से मछलियाँ डालनी पड़ेगी, फिर से उसको खाना खिलाना पड़ेगा, तो थोड़ा पैसा एक दो लाख रुपया आपके पास एक्स्ट्रा हमेशा होने चाहिए। ठीक है, चलिए एक बार फिर से मैं आप लोगों को शॉर्ट में समझा देता हूँ कि एक टैंक या फिर दस हज़ार लीटर के लिए आपको टोटल टैंक सेटअप में लगेगा थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़। दो टैंक या फिर बीस हज़ार बीस हज़ार लीटर के लिए आपको लगेगा फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। पाँच टैंक या फिर फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स कहें हम तो उसके लिए आपको लगेगा एक लाख ग्यारह हज़ार रुपये। अगर हम दस टैंक या फिर एक लाख लीटर की कैपेसिटी का हम टैंक बनाते हैं तो हमें लगेगा दो लाख उन्नीस हज़ार रुपये। चलिए मैं आप लोगों को फिर से एक बार शॉर्ट में बता देता हूँ कि एक टैंक या फिर दस हज़ार लीटर का कल्चर करने के लिए आप लोग आपको लगेंगे एक लाख उन्नीस हज़ार तीन सौ रुपये। दो टैंक या फिर बीस हज़ार के बीस हज़ार लीटर का कल्चर करने के लिए आपको लगेंगे one lakh fifty three thousand six hundred. पाँच टैंक या फिर पचास हज़ार लीटर का आप अगर कल्चर करते हो तो आपको लगेंगे दो lakh two lakh seventy eight thousand rupees. अगर आप टेन tanks का या फिर एक लाख लीटर का अगर आप कल्चर करते हो तो आपको लगेंगे four lakh ninety two thousand rupees. जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ ना, इससे ज़्यादा ही आपके पास होने चाहिए, ठीक है। एक और बात मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि ये जो कैलकुलेशन मैंने आप लोगों को दिखाया है, ये जब सब कुछ सही चल रहा होगा ना, जब आपकी मछलियाँ नहीं मरेगी, जितना आप हार्वेस्टिंग सोच रहे हो उतनी हार्वेस्टिंग आपको मिल जाएगी, तो आपको ये कैलकुलेशंस मिलेंगे। लेकिन अगर कुछ ऊंच नीच हुई, कुछ भी प्रॉब्लम हुआ, मछलियाँ मर गई, तो इसमें आपका लॉस और प्रॉफिट का जो कैलकुलेशन है ना, ये सब कुछ बदल जाएगा। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि एक टैंक में आप लोगों को जो लॉस हो रहा था वो थर्टी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड का हो रहा था। आप एक बात ध्यान में रखिए कि ये इसमें मैंने इस लॉस में जो है ना, मैंने आप लोगों को टैंक के सेटअप का पैसा ऐड नहीं किया है। जो टैंक के सेटअप का जो थर्टी थर्टी सेवन थाउजेंड का हम लोगों का जो एक्सपेंस हो रहा था ना, वो मैंने इस लॉस में ऐड नहीं किया है, क्योंकि वो टैंक हम फिर से यूज़ कर सकते हैं नेक्स्ट कल्चर में। लेकिन अगर आप हिम्मत हार गए या किसी वजह से आप डिसकंटिन्यू कर रहे हो, आपको आगे नहीं करना है, तो आपको एक और लॉस उसमें ऐड करना होगा जो टैंक सेटअप का थर्टी सेवन थाउजेंड मैंने आप लोगों को बताया उसके लिए। उसी तरह दो टैंक के सेटअप के लिए जो मैंने आप लोगों को लॉस बताया थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का, अगर किसी वजह से आप उसको कंटिन्यू नहीं करते हो सेकेंड कल्चर के लिए या फिर आपको बंद करना है, तो आप समझ सकते हो कि अगर आप टैंक या आपका सेटअप बेचने जाओगे तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। अगर कोई लेना भी चाहेगा तो वो भंगार का भाव आपको देने की कोशिश करेगा। तो इसलिए ऐसे सिनेरियो में आप लोगों को एक और लॉस वहाँ पर ऐड करना होगा, जो टैंक का सेटअप का जो फिफ्टी थाउजेंड था दो tanks के लिए, वो भी आपको ऐड करना होगा, क्योंकि वो मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया था। जैसे मैंने आपको बताया कि वो दो tanks आप फिर से यूज़ कर सकते हो, इसलिए मैंने उसको कैलकुलेशन में नहीं रखा था, उसको अलग रखा था। लेकिन अगर आप डिसकंटिन्यू करोगे तो आपको उस लॉस को भी कैलकुलेट करना होगा। और जैसे कि मैं आप लोगों को अपने हर एक वीडियो में कहता हूँ कि आप लोगों के पास मछलियाँ हमेशा ज़्यादा होनी चाहिए। अगर मछलियाँ मर जाती है तो दूसरी मछलियाँ जो बचती है ना, वो आपका लॉस रिकवर करेगी। अगर आपने कम मछली डाले और वो मछलियाँ मर गई ना, तो आप बुरी तरह मतलब फंस जाओगे और ये जो सेटअप होगा ना, वो आपके किसी काम का नहीं रहेगा। इसीलिए मैं हम आप लोगों को हमेशा कहता हूँ कि मछलियाँ हमेशा ज़्यादा होनी चाहिए। थोड़ी बहुत मछलियाँ मर गई तो बाकी की मछलियाँ जो होती है वो हमारे लॉस को रिकवर कर देती है। Thank you.